तो फ्रेंड, आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही कम तेल में बनने वाली गेहूं के आटा की एकदम सॉफ्ट मुलायम नाश्ता। फ्रेंड, इसे आप सुबह के नाश्ता में भी ले सकते हैं या रात के खाने में भी ले सकते हैं। गर्मी के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। इसके लिए कुछ हमें सब्जी चाहिए, जो आपके पास है वो ले सकते हैं। मैं टमाटर, प्याज और शिमला मिर्च ले ली हूँ और गाजर वगैरह है तो वो भी आप ले सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर सब्जी ले रही हूँ, जितना बनाना है उस हिसाब से आप अपने फैमिली के हिसाब से ले लें। तो मैं यहाँ पर एक छोटे साइज का प्याज था, एक छोटे साइज का टमाटर था और आधा मैं शिमला मिर्च ली हूँ, जिसे मैं चॉपर में यहाँ पर चॉप कर लूँगी। ऐसे आप चाकू से भी, नाइफ से भी कट कर सकते हैं फ्रेंड, लेकिन चॉपर में थोड़ा टाइम कम लगता है, टाइम बचता है। चॉपर है तो आप चॉपर में ही करें, नहीं तो आप इसको नाइफ से भी छोटा छोटा पतला बारीक चॉप कर सकते हैं। मैं यहाँ पर चॉपर में कर ली हूँ, इससे थोड़ा बहुत ही जल्दी हो जाता है। अब मैं यहाँ पर साइड में इसको रखते हैं भेजे इसको, और यहाँ पर मैं एक कोई सा भी मेजरी बर्तन सेट कर लूंगी। तो मैं यहाँ पर एक कप ले रखी हूँ, उस कप से मैं गेहूं का आटा जो रोटी बनता है नॉर्मल, वही आटा ले रखी हूँ। और यहाँ पर दो चम्मच मैं सूजी ले रही हूँ। तो यहाँ पर दो चम्मच सूजी और एक कप गेहूं के आटा और थोड़ा सा मैं यहाँ पर ले रही हूँ हल्दी पाउडर। हमारे इंडियन में तो हल्दी पाउडर डालना जरूरी होता है खाना में। और थोड़ा सा ही गरम मसाला पाउडर डाली हूँ और कुटी हुई लाल मिर्च डाल दी हूँ यहाँ पर एक छोटा चम्मच के जितना। अब इसको हमें क्या करना है फ्रेंड, जिस कप से हम आटा लिए थे उसी कप से हमें पानी लेना है। तो यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग पहले मैं नमक डाल दे रही हूँ और थोड़ा सा मैं यहाँ पर अजवाइन डाल रही हूँ, तो यहाँ पर जिसे कैरम सीड भी बोलते हैं इंग्लिश में। और यहाँ पर जो सब्जी था थोड़ा मुझे ना ज़्यादा लग रही थी, तो मैं यहाँ पर आधा ही सब्जी ले रही हूँ और बाकी मैं उधर साइड में रखती हूँ। लेकिन क्या हुआ था फ्रेंड, मेरा ना इतना में कम पड़ गया था, तो मैं दोबारा से फिर से मैं वो सब्जी सारा ख़त्म हो गई थी, दोबारा से मैं इसी तरह से फिर से बना करके नाश्ता बनाई थी। तभी तो मैं फिलहाल साइड में उसको रख दी हूँ। और उसी कप से देखिए एक कप में पानी ली हूँ, जिस कप से आटा ली थी ना उसी कप से एक कप मैं पानी यहाँ पर डाल दी हूँ। अब आप मैं जिस चम्मच से सूजी ली थी उसी चम्मच से और मैं पानी ले रही हूँ, यानी कि एक चम्मच सूजी के लिए मैं दो चम्मच पानी ले रही हूँ, यानी कि दो चम्मच हमारा सूजी था तो चार चम्मच पानी ली हूँ। तो एक कप आटा के लिए एक कप पानी ली हूँ और दो चम्मच सूजी के लिए चार चम्मच पानी ली हूँ। बस इतना ही, इसका मेजरी बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। अब इसको हम मिक्स कर देते हैं और यहाँ पर मिक्स करने के बाद दिखा रहे हैं आपको किस तरह से आपको बनाना है। बहुत ही हेल्दी नाश्ता होता है फ्रेंड। तो video को आप लोग लाइक जरूर करिए, इससे मुझे काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिलती है, आप सब लाइक करते हैं तो। और यहाँ पर मैं 10 मिनट के लिए ढककर छोड़ देती हूँ। टाइम नहीं है तो आप साथ के साथ बना सकते हैं, टाइम है तो आप इसको सेट करने के लिए 10 मिनट छोड़ दें। हम रोटी के लिए भी आटा गूंथते हैं तो 10-15 मिनट जरूर छोड़ते हैं। अब यहाँ पर मैं आधा चम्मच डाल रही हूँ सरसों का तेल। मैं यहाँ पर सरसों तेल ही ज़्यादातर किचन में यूज करती हूँ, या तो घी फ्रेंड, रिफाइंड बहुत कम में यूज करती हूँ, जब कुछ फ्राई करना रहता है तभी।
उसको डाल देने से ना क्या होता है ना कि बहुत ही अंदर से सॉफ्ट हमारा नाश्ता बनेगा, तेल जो डालें उसकी वजह से। अब यहाँ पर हमें तवा बैठा लेनी है। आप तवा, पैन, कढ़ाई किसी में भी बना सकते हैं फ्रेंड। मैं यहाँ पर तवा बनाकर आपको दिखा रही हूँ, कढ़ाई में भी बनाकर दिखाऊँगी, आप किसी चीज़ में बना सकते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा हमें तेल डालना है, बिल्कुल हल्का सा मैं यहाँ पर तेल ग्रीस कर ली हूँ और एक कलछिल से हम एक कलछिल डाल देते हैं। आप बड़ा बनाना चाहते हैं तो बड़ा भी बना सकते हैं। थोड़ा सा इसको चम्मच से हम सेट कर दिए और फ्लेम को लो कर दिए, बिल्कुल आंच को मध्यम आंच पे इसको 5 मिनट के लिए हमें ढक कर पकाना है। मतलब 5 मिनट, मतलब मैं टाइम नहीं देखी थी, आप अपने हिसाब से जब तक ये हल्का सा है पक ना जाए तब तक आपको इसी तरह से बना लेना है। ऊपर से थोड़ा सा हम कवर हटा करके 5 मिनट के बाद ऊपर से थोड़ा सा तेल हम ग्रीस कर दे रहे हैं। सरसों तेल में ही मैं बना रही हूँ। अब इसको हम दूसरे साइड से पलट लेते हैं और जब हम इसको पलटेंगे ना फ्रेंड तो हम फिर इसको ना आँच को थोड़ा सा बढ़ा देंगे, यानी कि लो फ्लेम पर मैं ढक कर पकाई थी, तब इसको हम थोड़ा मीडियम फ्लेम कर दिए हैं। अब इसको इस तरह से देखिए मीडियम फ्लेम पे इसको हमें पका लेना है। बहुत अच्छा कलर आ जाता है इसमें। आप अपने मतलब टाइम सेट मैं नहीं की हूँ, अपने हिसाब से जब ये पक जाएगा तो तैयार हो जाएगा तो आप बना सकते हैं। इसमें कोई टाइम नहीं सेट किया हुआ है। यहाँ पर देखिए दूसरे साइड में भी आपको दिखाती हूँ, कढ़ाई बैठा ली हूँ क्योंकि एक एक के बनाने में थोड़ा रोटी से ज़्यादा टाइम इसमें लग जाता है, लेकिन रोटी बनाने से ज़्यादा इजी लगता है। रोटी में बहुत झमेला होता है, आटा गूंदो फिर उसको बेलो, तो उससे अच्छा हमको रहता है ऐसे हाथ से गोल दो और ऐसे बना लो बिना बेले, तो बहुत ही मतलब आसान मुझे लगता है सब चीज़ बनाना। और हम वेजिटेरियन के लिए तो यही सब चीज़ ज़्यादा रहता है, हम लोग नॉन वेज वगैरह तो खाते नहीं हैं, हम लोग वेजिटेरियन हैं। तो यहाँ पर देखिए सेम तरीका से मैं कढ़ाई में बैठा करके ढक दी हूँ और यहाँ पर तवा वाला भी देखिए तैयार हो गया बिल्कुल। आपको कलर दिख रही होगी, बस इसी कलर में आपको हटा लेनी है। बिल्कुल दूसरे साइड से भी आपको मैं दिखा दे रही हूँ। इधर देखिए दूसरे साइड से भी बहुत ही अच्छा कलर आ गया और कितना सॉफ्ट देखने में लग रहा है फ्रेंड, बहुत ही अच्छा है, हेल्दी नाश्ता है, गेहूं का आटा का बना हुआ है। इसमें ज़्यादा हम मसाला वगैरह भी नहीं डाले हैं, आपके सामने ही बस हल्दी और गरम मसाला डाले हैं और इसमें कुछ भी नहीं डाले हैं। और पेट के लिए थोड़ा सही रहता है अजवाइन, तो अजवाइन डाल दिए थे। और यहाँ पर देखिए बाकी भी मैं इसी तरीके से तवा पर फिर से डाल दी हूँ और इसको कढ़ाई वाला भी आपको मैं दिखा देती हूँ। यहाँ पर कढ़ाई का कवर मैं हटा दी हूँ और इसको ऊपर से थोड़ा सा मैं सेम तरीका से जिस तरीका से मैं तवा वाला बनाई हूँ ना उसी तरीका से तेल थोड़ा सा ग्रीस कर दे रही हूँ ऊपर से। और इसको हम पलट लेते हैं दूसरे साइड। और दूसरे साइड पलटने के बाद अब मैं थोड़ा सा आँच को तेज कर देती हूँ। तो यहाँ पर देखिए तेज आंच पर हमें अब पलटने के बाद सेक लेना है, उलट पलट करके सेक ले। इसमें कोई टाइम वगैरह नहीं सेट है किया हुआ कि आपको इतना टाइम तक पकाना है, अपने आप पक पता चल जाएगा फ्रेंड जब ये पक जाएगा तो कि ये तैयार हो गया। तो यहाँ पर देखिए दोनों साइड से मैं उलट पलट करके इसको खुले में सेक रही हूँ। अब इसको हमको ढकना नहीं है। तो इसी तरह से सारा हम नाश्ता बना करके तैयार कर लेंगे फ्रेंड। देखिए ये भी हमारा कढ़ाई वाला भी तैयार हो गया। यहाँ पर दो पहले तैयार थे कढ़ाई और तवा वाला, और दो और तैयार हो गया। यहाँ पर तो इस तरह से आप बना सकते हैं, बहुत ही हेल्दी नाश्ता है फ्रेंड। और प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है आप सब मुझे सपोर्ट करें। इसके साथ मैं सॉस यहाँ पर रखी हूँ। वैसे तो मेरे को ना मिक्स जो पिकल होता है ना अचार, उसके साथ काफ़ी टेस्टी लगता है। आप धनिया पुदीना की चटनी के साथ भी खा सकते हैं, चाय के साथ भी खा सकते हैं, बट मुझे ये ना मिक्स अचार के साथ काफ़ी अच्छा लगता है। तो मैं इसको जब भी बनाती हूँ तो अचार के साथ ही खाती हूँ। ऐसे मैं सॉस रख दी हूँ साथ में, बट ये अचार के साथ काफ़ी टेस्टी लगता है। तो इस तरह से आप खा सकते हैं। आज का हमारा नाश्ता यहीं पर समाप्त होता है। फिर मिल।